दोस्तों नमस्कार, SSC GD कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2023 23 january 3rd shift का पेपर आपका यहाँ पे खत्म हो चुका है। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन आज पेपर में सभी पूछे गए हैं। दोस्तों आपका एग्जाम नहीं हुआ है, आगे होना है, तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। और आपका एग्जाम आज था तो कमेंट बॉक्स में बताना आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए। दोस्तों पहला क्वेश्चन, सोने का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो सोने का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है, ऐसे क्वेश्चन आया था, तो ये ऑप्शन के हिसाब से होगा, लेकिन सोने के पर्यायवाची शब्द कौन से हैं वो देख लीजिए। तो कनक, सवर्ण, हेन, हारक, जातरूप, कलधोत, धन, तनपीय और संपत्ति, ये सब हैं सोने के पर्यायवाची शब्द हैं। लेकिन क्वेश्चन ये था कि सोने का पर्यायवाची शब्द इनमें से कौन सा नहीं है, तो तीन ऑप्शन थे वो सोने के पर्यायवाची थे, लेकिन एक जो नहीं है वो उत्तर आ जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए अनुच्छेद से जुड़ा क्वेश्चन है, वो आपका लगभग हर शिफ्ट में ही आ जा रहा है। तो यहाँ पे आज पूछा गया है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यानी जो बोलने की आजादी है वो किस अनुच्छेद से संबंधित है? उत्तर आएगा अनुच्छेद 19 में है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का प्रावधान है और आमतौर पर यह राज्य के खिलाफ लागू होता है। तो दोस्तों अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है अनुच्छेद 19 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पे दोस्तों नृत्य पूछा गया है आपका, चूफाट नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो चूफाट नृत्य किस राज्य से संबंधित है? उत्तर आएगा सिक्किम से संबंधित है। देखिए आपकी हर शिफ्ट में एक लोक नृत्य और एक आपका कोई प्रमुख त्योहार ये जरूर आ रहे हैं, कंफर्म हो ही चुका है, अब तक जितनी भी पारियां हुई हैं सभी में पूछे गए हैं। तो दोस्तों चूपाट नृत्य किस राज्य से है? यह सिक्किम राज्य से, यह सिक्किम राज्य का एक प्रमुख लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधी लोग मकर संक्रांति को किस नाम से जानते हैं? तो सिंधी लोग मकर संक्रांति को किस नाम से जानते हैं या किस नाम से मनाते हैं? तो उत्तर आएगा तिरमुरी। ठीक है, सिंधी लोग मकर संक्रांति को तिरमुरी नाम से जानते हैं और मकर संक्रांति को दोस्तों कई नामों से जा, जाना जाता है। ठीक है, तो सिंधी समाज में मकर संक्रांति तिरमुरी के नाम से जानी जाती है। समाज के लोग कन्याओं की घरों में पूजा कर उन्हें तिल का गजक देते हैं। ठीक है, इसलिए इसका नाम है तिरमुरी। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय आय कैसे निकाला जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन भी आ रहे हैं। तो राष्ट्रीय आय कैसे निकाला जाता है? किसी भी राष्ट्र की अर्थव्यवस्था द्वारा पूरे वर्ष में उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं के शुद्ध मूल्यों के योग को ही हम राष्ट्रीय आय कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिरासीवां राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप कहां हुआ? तो दोस्तों तिरासीवां राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप है, इसका आयोजन हुआ मेघालय के अंदर। ठीक है, यहां पे दोस्तों आपका एग्जाम किस तारीख को अगर नहीं हुआ तो कमेंट करके जरूर से बताएं। दोस्तों दिल्ली में उद्यमिता सेल और नवाचार केंद्र का उद्घाटन किसने किया? तो इसका उत्तर आएगा श्री अश्विनी वैष्णव ने किया।
ठीक है, दिल्ली में उद्यमिता सेल और नवाचार केंद्र का उद्घाटन है, ये किया श्री अश्विनी वैष्णव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेबी की पहली महिला प्रमुख कौन बनी? तो सेबी की पहली महिला प्रमुख आपकी पूछी गई है, उत्तर आएगा माधवी पुरी बोच। ये सेबी की पहली महिला प्रमुख नियुक्त की गई। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भारत की जनसंख्या की, भारत जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में किस नंबर पर आता है? यानी भारत की जो जनसंख्या है वो विश्व में किस स्थान पे है? उत्तर आएगा दोस्तों दूसरे स्थान पर है। पहले पे तो चाइना है, आपको पता ही होगा, बिल्कुल आसान ही क्वेश्चन है। तो सन 2019 में लगभग 1.15 अरब की जनसंख्या के साथ भारत विश्व का दूसरा सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है। भारत के पास विश्व की कुल भू क्षेत्र का 2.4% भाग है, यानी भारत का जो क्षेत्रफल है वो विश्व के क्षेत्रफल का 2.4% है, लेकिन यहां विश्व की 17% जनसंख्या निवास करती है। ठीक है, भारत यहाँ पे भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का 17% है और भारत का क्षेत्रफल है वो सिर्फ 2.4% ही है विश्व के क्षेत्रफल का। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीर लखन नायक कौन से प्रांत से संबंधित हैं? तो दोस्तों वीर लखन नायक हैं, ये किस प्रांत से संबंधित है? तो लक्ष्मण नायक 22 नवंबर 18 से 19 में 1819 में पैदा हुए। यह पूर्वी भारत में दक्षिणी ओडिशा के आदिवासी नागरिक अधिकार कार्यकर्ता थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अनुच्छेद दो सौ नवासी सॉरी अनुच्छेद दो सौ उनासी ए किससे संबंधित है? तो दो सौ उनासी ए किससे संबंधित है? माल और सेवा कर परिषद से संबंधित है। इसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति संविधान संशोधन अधिनियम 2016 के प्रारंभ होने की तारीख से 60 दिनों के भीतर आदेश द्वारा माल और सेवा कर परिषद नामक एक परिषद का गठन करेगा। ठीक है, तो अनुच्छेद दो सौ उनासी ए है, ये पूछा गया है आपका। अगला क्वेश्चन, पहला जूट कारखाना कहां स्थापित किया गया था? तो दोस्तों पहला जूट कारखाना कहां स्थापित किया गया? उत्तर आएगा कोलकाता के पास हुगली नदी पर रिसरा में। और कब स्थापित किया गया? तो सन 1855 में स्थापित किया गया। तो पहला जूट कारखाना सन 1855 में कोलकाता के पास हुगली नदी पर स्थापित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, शोभना नारायण किससे संबंधित हैं? तो दोस्तों शोभना नारायण किससे संबंधित है? उत्तर आएगा ये आप शोभना नारायण एक प्रसिद्ध भारतीय कथक नृत्यांगना है, तो एक कथक नृत्य से संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अरुणाचल प्रदेश का लोक नृत्य दोस्तों पूछा गया है। तो वैसे तो ये ऑप्शन के हिसाब से होगा, लेकिन अरुणाचल प्रदेश के अरुणाचल प्रदेश के लोक नृत्य हैं शेर और मयूर। ठीक है, तो ऑप्शन के हिसाब से आपको करना होगा। यहाँ पे दोस्तों हर पारी में आपके लोक नृत्य से जुड़े हुए क्वेश्चन जरूर से आ रहे हैं, तो आपका एग्जाम नहीं हुआ है तो आपको ये जरूर से देखने हैं। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आज आपका एग्जाम था इस शिफ्ट में तो आप ये कमेंट करके बताना कि क्या ये क्वेश्चन पूछा गया है, क्योंकि कई विद्यार्थियों ने ये क्वेश्चन बताया है लेकिन कंफर्म हमें नहीं हुआ, इसलिए आपसे पूछ रहे हैं। तो कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो कबड्डी में प्रत्येक पक्ष में सात खिलाड़ी होते हैं। ठीक है, इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, सेबी के चेयरमैन कौन है? तो इसका भी आप कमेंट करके बताएं कि क्या एक क्वेश्चन पूछा गया है। तो सेबी के चेयरमैन कौन है? उत्तर आएगा अजय त्यागी हैं। सेबी का मुख्यालय कहां है? अगर आगे आने वाली शिफ्ट में पूछ लिया जाए तो सेबी का मुख्यालय दोस्तों है मुंबई में। ठीक है, सेबी के चेयरमैन कौन है? अजय त्यागी। सेबी के वर्तमान में अध्यक्ष बनाए गए हैं अजय त्यागी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुगंध का विलोम शब्द। तो दोस्तों सुगंध का विलोम शब्द हो जाएगा दुर्गंध, बिल्कुल नॉर्मल सा ही है। और देखिए हिंदी पढ़ते समय इस बात का ध्यान रखना, अगर आपका पेपर नहीं हुआ है, कि जो भी आपके विलोम शब्द हो गए, पर्यायवाची शब्द हो गए, मुहावरे हो गए, ये बिल्कुल नॉर्मल आ रहे हैं, यानी ये ऐसे आ रहे हैं जो दैनिक जीवन में हम सुनते हैं या काम में लेते हैं, ये बहुत ज्यादा गहराई से नहीं पूछ रहा है, तो आपको यहाँ पे इनमें बहुत ज्यादा टाइम देने की जरूरत नहीं है। बाकी दोस्तों SSC GD का एग्जाम आपका नहीं हुआ तो बस टाइम का ध्यान जरूर से रखना, पेपर आपका नॉर्मल ही है, आराम से आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे, लेकिन अगर आपने टाइम को सही मैनेज किया तो ही। ठीक है, टाइम की एक बड़ी प्रॉब्लम इस बार विद्यार्थियों को आ रही है, क्योंकि 60 मिनट में 80 क्वेश्चंस करने हैं, यहां पे आपके लिए बड़ी चुनौती है, क्योंकि इसमें मैथ के क्वेश्चंस भी है 20, इन 20 क्वेश्चंस में से 3 से 4 तो ऐसे आते, ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं जो बहुत बड़े होते हैं, यानी उनको करने में काफी टाइम चाहिए, तो आपको ऐसे क्वेश्चन को पहले ही पहचान करके उनको छोड़ना है। ठीक है, बाकी उम्मीद है आपका पेपर अच्छा जा रहा होगा। ऐसे ही डेली SSC GD exam के आंसर की देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जरूर से जुड़ जाएं। Thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।